नमस्कार मित्रों, मैं जब सातवीं में था, तब मैंने dragon ball जी देखना शुरू किया था। वो समय था 2007 का। 2007 में ना तो इंटरनेट था और ना ही ऐसा कोई साधन जिससे कि मैं व्यायाम के बारे में सीख सकूँ, एक्सरसाइज के बारे में सीख सकूँ। और मैं बहुत ज़्यादा कमज़ोर था, बहुत ज़्यादा मतलब बहुत ही ज़्यादा। केवल मैं चलता था तब भी मेरे हाथ पैर दुखते थे। उसी समय जब मैंने dragon ball जी देखना शुरू किया और उसके ताकत और कैरेक्टर्स को जब मैंने देखा, तब मुझसे रहा नहीं गया। मैंने भी उन्हें देख देख कर जो भी वो करते वे मैं करने लगता। और इन सब में मुझे सबसे ज़्यादा इंस्पायर किसने अगर किया है वो है Goku. केवल मैं ही नहीं, आज दुनिया के लाखों लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि केवल Goku को देखकर उन्होंने व्यायाम करना शुरू किया है, उसकी इंस्पिरेशन से उन्होंने ये सब किया है। तो उस समय से मेरे व्यायाम का कोई भी पैटर्न नहीं था। तो Goku से कुछ बातें मैंने सीखी हैं, वो मैं आप सबको आज बताने वाला हूँ। ताकत बढ़ाने के लिए Goku से सबसे पहली बात आप ये सीख सकते हो, Goku वज़नदार कपड़े और जूते पहनता था। आज भी लोग वज़नदार कपड़े पहनकर पुशअप्स, पुलअप्स लगाते हैं जिसकी ताकत बढ़ती है। दूसरी बात Goku से मैंने ये सीखी कि जो भी हो आपको सब कुछ खाना ही चाहिए। मैं बचपन में बहुत ज़्यादा नखरे करता था, ये नहीं खाना वो नहीं खाना, और जब मैंने Goku को देखना शुरू किया तब मैं सब कुछ खाने लगा। तीसरी बात Goku से आप ये सीख सकते हो वो है सैक्रिफाइस। Goku सबसे कितना प्यार करता है, भले वो दुश्मन हो या अपना दोस्त हो, ये तो हमें पता है, लेकिन वो अपनी जान भी हंसते हंसते हर किसी के लिए दे सकता है, ये भी हमने देखा है। और हाँ, अगर dragon बॉल्स नहीं होते तब भी Goku अपनी जान हंसते हंसते ही दे देता। Goku अपने दुश्मनों के लिए भी हमदर्दी रखता है। कुछ लोग इसे बुरी बात कहते हैं, लेकिन हमें पता है कि Goku के लिए ये बहुत ही अच्छी बात है और इसी से वो अपनी ताकत बढ़ाता है। क्योंकि जब भी हमारे मन में दूसरों के लिए प्यार होता है तभी हम हमारी ताकत को बढ़ा सकते हैं। जैसे कि Goku कहता है, ताकत केवल चाहने से नहीं आती, ताकत की ज़रूरत पड़नी पड़ती है और उस ज़रूरत को आपको पैदा करना पड़ता है। चौथी बात Goku से मैंने ये सीखी है वो है रिस्पेक्ट। हाँ, थोड़ा मुश्किल है समझना, क्योंकि Goku किसी की रिस्पेक्ट करता है ऐसा हमें दिखता नहीं है। जैसे कि वो ओमनी किंग के सामने भी ऐसे ही चला जाता है, लेकिन किंकाई के यहाँ पे जब उसकी ट्रेनिंग पूरी हुई तब उसने टर्टल हर्मिट के साथ साथ किंकाई का भी चिन्ह अपने कपड़ों पर मांगा था और उससे पता लगता है कि Goku अपने टीचर्स की कितनी रिस्पेक्ट करता है। पांचवी बात Goku से हम ये सीखते हैं शेयर डिटर्मिनेशन। Goku की ट्रेनिंग और उसकी लाइफ को अगर हम देखें तो साफ साफ हमें ये देखता है कि वो गिव अप करने वाला बंदा है ही नहीं। लाइफ में हमारी क्षमता से ज़्यादा मुश्किल चैलेंजेस हमेशा आते रहते हैं, लेकिन Goku हमें ये दिखाता है कि केवल रोते बैठने से मुश्किलें हल नहीं होती हैं। हमें हर मुश्किल चुनौती के आगे हमें खुद को ताकतवर साबित करना ही पड़ता है।
आज dragon ball से भी ज़्यादा अच्छी स्क्रिप्ट वाले Naruto, One Piece, Death Note, Full Metal Alchemist, Attack on Titan ऐसे कई कई एनिमे आ चुके हैं। लेकिन Goku जो हमें सिखा के जाता है, जो हम पे छाप छोड़ता है, हम सब के जीवन पर उसका जो प्रभाव पड़ा है, उसकी कंपैरिजन किसी से भी नहीं हो सकती है। Goku हमें ताकत के साथ ह्यूमिलिटी भी सिखाता है। Goku और क्रिलिन ने साथ में ही शुरुआत की थी, लेकिन आज Goku उससे कई हज़ार गुना आगे पहुंच गया है। फिर भी Goku क्रिलिन के साथ उसी तरह से बर्ताव करता है जो कि वो बचपन में करता था। उसे ये फ़र्क नहीं पड़ता कि मेरे पास ताकत ज़्यादा है, किसी के पास कम है। उसे ये फ़र्क नहीं पड़ता किसी के पास पैसा ज़्यादा है या पैसे कम है। उसे दुनिया की किसी भी चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ये सबसे बड़ी चीज़ हमें Goku से सीखनी चाहिए। आप सबने Goku से क्या सीखा है ये मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। और आपका एनिमे का सबसे फेवरेट कैरेक्टर क्या है ये भी मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय श्री राम।